2015 वर्ष में आपसे अधिक अपेक्षाएं रखी जा सकती हैं। इस वर्ष आपको हर कार्य के लिए उत्सुक रहना होगा और निर्भीक होकर कार्य करना होगा। आप यह संकल्प लें कि आप अपने कार्यों को भली प्रकार से कर सकें। आपके कुछ रिश्ते सही नहीं हो सकते हैं। आपको अपने स्वभाव पर भी ध्यान देने की ज़रूरत होगी। आपके व्यावसायिक और निजी जीवन में भी विकास करना होगा। अपने प्रियजनों से तथा अपने सहयोगियों से कोई सहारा लेने में आपको परेशानी नहीं होनी चाहिए। इस वर्ष आपके व्यवसाय में कोई भी परिवर्तन होने की संभावना नहीं है। आपका कामकाज अच्छे प्रकार से चलेगा और आपका कार्य कौशल भी कुशलतापूर्वक चलता रहेगा। जो भी आप कार्य कर रहे हैं उसके अच्छे परिणाम होंगे। आपको थोड़ा बहुत तनाव रह सकता है, किंतु आपको हर प्रकार से सोच समझकर कार्य करने होंगे और सुचारू रूप से योजनाबद्ध तरीके से प्रयोग में लाने होंगे। आपके रिश्तों में आपकी अधिक भागीदारी होगी। आप अपनी भावनाओं और आंतरिक इच्छाओं को आसानी से व्यक्त कर पाएंगे, जो आपके आदर्श जीवन में सुखदाई होंगे। आपकी समझदारी आपको होने वाली परेशानियों को दूर करने में मदद करेगी। वर्ष के अंत में आपके रिश्ते बहुत ही अच्छे होंगे। आप अपने जीवन साथी और अपने गृहस्थ जीवन में सही संबंध बनाकर आगे बढ़ सकते हैं। अतः पूर्ण विवेक से कार्य करने की आवश्यकता होगी। इस वर्ष आपकी आय और व्यय की स्थिति कुछ गड़बड़ रहेगी। आपको अपनी धनराशि को समाप्त करने और उसको प्राप्त करने के बराबर अवसर प्राप्त होंगे। आपको धन की बचत के लिए कोई विशेष योजनाबद्ध सोच रखनी होगी। आप केवल अति आवश्यक चीज़ों पर खर्च करें और बाकी धन को भविष्य के लिए बचा कर रखें। आप अधिक मेहनत करें और संकल्प लें कि जो आप कर रहे हैं वह सही दिशा की ओर अग्रसर हो रहा है। आप बहुत ही बुद्धिमानी से और निर्णायक रूप में कार्य करें। इस वर्ष आपका स्वास्थ्य स्वस्थ रहेगा, किंतु छोटी-मोटी परेशानियां तो होती ही रहेंगी। इसके कारण आप अधिक चिंता में भी होंगे। आपको थकान और तनाव भी होते रहेंगे। आप शांत रहें और अपना मानसिक संतुलन न बिगड़ने दें। संतुलित आहार लें और व्यायाम आदि पर पूरा पूरा ध्यान दें।
वर्ष के प्रारंभ में आपकी प्रगति अच्छे ढंग से होने वाली है। भविष्यफल 2015 के अनुसार परिवार में कोई खुशखबरी मिल सकती है। कुछ पारिवारिक सदस्य आपको परेशानी में डाल सकते हैं और आपके मन को ठेस भी पहुंच सकती है। लग्न पर केतु की उपस्थिति को देखते हुए आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना होगा। अपने खान पान और भोजन पर भी आपको विशेष ध्यान देना होगा। राशिफल 2015 के अनुसार आप अपना वाहन सही प्रकार से चलाएं। इस वर्ष आपके प्रेम संबंध भी अच्छे हो सकते हैं। सप्तम में राहु की उपस्थिति गृहस्थ जीवन के लिए कुछ कम उचित कही गई है, इसीलिए आपकी कुंडली में प्यार और विश्वास की ज़रूरत बढ़ी ही रहेगी। 2015 में आपको अच्छी नौकरी भी मिल सकती है, लेकिन आपको परिश्रम और जिम्मेदारियों से काम करना होगा। इस वर्ष आपके पास धन लाभ का भी योग है। शिक्षा के लिए समय अनुकूल होगा। वर्ष के अंत में समस्याएं भी आ सकती हैं। आपको मंदिर में चावल, दाल, गुड़ और चीनी आदि दान में देनी चाहिए। आपको राहु देव ग्रह की पूजा करने से लाभ प्राप्त होगा। Askganesha के सभी ग्राहकों को हमारा सहृदय धन्यवाद है और हम आपके उज्जवल एवं सुखमय भविष्य की कामना करते हैं। हम आपको यह भी विश्वास दिलाते हैं कि भविष्य में भी आपको सटीक एवं उच्चतम सेवाएं प्रदान करते रहेंगे।